अगर आप स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना चाहते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको सीखनी होगी, वो होता है चार्ट रीडिंग। अगर आपको चार्ट रीडिंग नहीं आता है तो आप स्टॉक मार्केट के अंदर कभी भी एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन सकते। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में सिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप चार्ट रीड कर सकते हो और बेसिक से लेके तो एडवांस तक मैं पूरा इस एक वीडियो के अंदर आपको सिखाऊंगा। इस एक वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कहां पे आपको बाय और कहां पे आपको सेल करना है किसी भी स्टॉक्स के अंदर, कमोडिटी के अंदर, फॉरेक्स मार्केट के अंदर या इंट्राडे trading के अंदर। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप प्रॉपर तरीके से price action को रीड कर सकते हो, चार्ट्स को रीड कर सकते हो और कैसे आप भी एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो प्रॉपर चार्ट रीड करके। ये जो पूरा वीडियो होने वाला है इसके अंदर मैं कोई भी इंडिकेटर से किसी भी तरीके के सॉफ्टवेयर के बारे में नहीं बात करने वाला हूं। मैं प्रॉपरली आपको प्योर price action और प्योर चार्ट रीडिंग सिखाने वाला हूं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इस वीडियो के अंदर जो हम topics कवर करने वाले हैं वो होने वाला है कि पहला हम कैंडलस्टिक पैटर्न्स पढ़ेंगे, दूसरा प्रॉपर जो Dow Theory होता है वो अंडरस्टैंड करेंगे, तीसरा हम प्रॉपर सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहां पे होते हैं वो अंडरस्टैंड करेंगे, चौथा किस तरीके से हमें कहां पे बाय एंट्रीज लेनी चाहिए और कहां पे सेल एंट्रीज लेनी चाहिए ये हम प्रॉपरली इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो के एंड तक जरूर देखना। इस वीडियो के अंदर आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हो तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इसी तरीके की मोर इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप मेरे YouTube चैनल को लाइक करो और कमेंट सेक्शन में जरूर बताना अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहला जो टॉपिक है हमारा कैंडलस्टिक्स, उसके ऊपर बढ़ते हैं। तो इस वीडियो को हम सबसे बेसिक पॉइंट से स्टार्ट करेंगे, वो होता है कैंडल। जो कैंडल्स का ओपन, क्लोज, हाई और लो होता है, ये लोगों को एकदम मामूली चीज लगती है, इसके ऊपर कोई भी ज्यादातर ध्यान नहीं देता। बट आप कोई भी चार्ट जब रीड करते हो तब सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि वो जो चार्ट जो भी है, अगर आप समझ लो इंट्राडे का चार्ट रीड कर रहे हो तो वो एक डेली कैंडल को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप डेली चार्ट रीड कर रहे हो तो वो वीकली या मंथली कैंडल को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप फोर आवर का चार्ट रीड कर रहे हो तो वीकली कैंडल को रिप्रेजेंट करता है। तो यानी कि जो भी चार्ट आप रीड कर रहे हो उसका एक बड़ा कैंडल होता है। तो आपको यह समझना होगा कि अगर आपको कैंडल प्रॉपर रीड करते आता है तभी आपको प्रॉपरली चार्ट रीड करते भी आएगा। तो इसके अंदर मैं आपको डिटेल में चीजें समझाने वाला हूं। सबसे पहले तो आपको यह समझना है कि कोई भी ग्रीन कैंडल का जो ओपन होता है, ठीक है, ओपन होने के बाद, अभी ये तो बहुत सारे लोगों को पता होगा कि ओपन क्लोज, ठीक है, अगर ग्रीन कैंडल ओपन होता है तो यहाँ पे ओपन होता है, उसके बाद फिर ये लो क्रिएट किया इसने और इसके बाद फिर ऊपर गया, एक हाई क्रिएट किया और फिर नीचे आके क्लोज किया। बट ये एक चीज बहुत कम लोगों को पता होती है। यहाँ पे मैं एक चीज आपको समझाता हूँ, कोई भी कैंडल अगर समझ लो ग्रीन बनने वाली है, ये जो मैं अभी बताने वाला हूं आपको, ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, बट आप एक बार फाइव मिनट के या वन मिनट के या कोई भी चार्ट के अंदर आप एक बार ये चीज ऑब्जर्व करके देखना, आपको खुद पता चलेगा। कोई भी कैंडल जब ओपन होती है, ठीक है, समझ लो कि फाइव मिनट की कैंडल है, ठीक है, फाइव मिनट की कैंडल है, वो अगर ओपन हो रही है, ओपन होने के बाद अगर वो कैंडल ग्रीन क्रिएट होने वाली है तो मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है, 90% ऑफ द टाइम वो कैंडल के चांसेस होते हैं कि वो पहले नीचे जाती है, एक लो क्रिएट करती है, फिर अपने ओपन के ऊपर आती है, ठीक है, फिर अपने ओपन के ऊपर आती है और एक हाई क्रिएट करती है। एक हाई क्रिएट करने के बाद वो नीचे आती है और क्लोज करती है। इस तरीके से एक कैंडल फॉर्म होती है। इसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, क्या कि जब कैंडल ओपन हो रही है वो पहले नीचे जाती है, फिर ऊपर जाती है और फिर हाई बना के नीचे आके क्लोज करती है। यानी कि कैंडल अगर ऊपर जाने वाली है तो पहले नीचे जाती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपको वीडियो के एंड में इसका प्रॉपर तरीके से इसके अंदर से आप क्या सीख सकते हो ये सिखाऊंगा। पहले तो हम यहाँ पे सीखते हैं कि फाइव मिनट की अगर कैंडल है, या ये आप हर टाइम फ्रेम की कैंडल के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, वन मिनट के लिए भी सेम, वन मिनट से फाइव सेकंड से लेके जितनी भी कैंडल होती है उनके लिए सेम होता है। तो कैंडल जब भी ओपन होती है, ठीक है, तो उसे ओपनिंग प्राइस, यानी कि समझ लो कि फाइव मिनट की कैंडल है तो उसका जब जैसे ही फाइव मिनट स्टार्ट हुए तो जैसे ही स्टार्ट होता है उसे ओपन कहते हैं। उसके बाद जो भी उस कैंडल का लो बना उसे कैंडल का लो कहते हैं। उसके बाद जब कैंडल हाई बनाती है, ठीक है, उसे हाई कहते हैं। और जैसे ही फाइव मिनट कंप्लीट हुए और वह जहां पे भी वो कैंडल क्लोज हो जाती है दूसरी कैंडल के ओपन होने से पहले, उसे क्लोज कहते हैं। ग्रीन कैंडल का ओपन नीचे होता है और क्लोज ऊपर होता है, ठीक है। ग्रीन कैंडल एक बुलिश कैंडल होती है। रेड कैंडल का ओपन ऊपर होता है, क्लोज नीचे होता है। इसका ये हाई है और इसका ये लो है। सेम जैसे ही मैंने ग्रीन कैंडल में बोला, सेम वैसे ही रेड कैंडल में भी होता है। रेड कैंडल ओपन होती है, ओपन होने के बाद ऊपर जाता है, एक हाई क्रिएट करते हैं, फिर एक नीचे आती है, लो क्रिएट करती है और फिर जाके कैंडल क्लोज होती है, ठीक है। तो ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट जो कि मैं आपको वीडियो के एंड में समझाऊंगा आपको। अभी मैंने यहाँ पे आपको समझाया कि किस तरीके से कैंडल्स वर्क करती है। अभी मार्केट के तीन तरीके के पैटर्न्स होते हैं जो मैं आपको अभी समझाता हूँ। मार्केट के तीन तरीके के पैटर्न्स होते हैं, एक होता है अप ट्रेंड, एक होता है डाउन ट्रेंड और एक होता है साइडवेज ट्रेंड। अभी मार्केट जो है अगर अप ट्रेंडिंग है तो वो कभी भी स्ट्रेट सीधा ऊपर नहीं जाता, वो एक पैटर्न फॉर्म करते हुए जाता है। अगर उसे अप साइड को जाना है तो एक पैटर्न फॉर्म करते हुए जाता है। वही पैटर्न मैं अभी आपको इस चार्ट के ऊपर सिखाने वाला हूं। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूं कि ये जो चार्ट है वो अपसाइड को गया, बट ये स्ट्रेट गया है क्या? नहीं, ये अपसाइड को डायरेक्टली स्ट्रेट नहीं गया है। ये क्या क्रिएट करते हुए गया है, ये हायर हाईस और हायर लोस का फॉर्मेशन कर रहा है। यानी कि यहाँ पे इसने क्या किया, यहाँ पे प्राइस एक हाई पॉइंट पे गया, उसके बाद प्राइस नीचे आया, एक वो लो पॉइंट पे प्राइस आया, इसने एक लो क्रिएट किया, उसके बाद फिर से एक हाई पॉइंट पे मार्केट गया जो कि पिछले हाई से ऊपर था। उसके बाद जब मार्केट नीचे आया तब मार्केट ने एक लो क्रिएट किया, बट जो लो था पिछले लो से ऊपर था, यानी हायर लो क्रिएट किया। वैसे ही मार्केट ने फिर से इस प्रीवियस हाई को ब्रेक करके ऊपर गया मार्केट और एक फिर से हायर हाई क्रिएट किया और उसके बाद जब नीचे आया तब भी मार्केट ने इस लो को नहीं ब्रेक किया और एक हायर लो क्रिएट किया। इसके बाद मार्केट फिर से ऊपर गया, फिर से ऊपर गया, एक हायर हाई क्रिएट किया और उसके बाद जब नीचे आया तब फिर से एक हायर लो क्रिएट किया, बट इस वक्त भी पिछले लो को ब्रेक नहीं किया और यहाँ से मार्केट फिर से ऊपर गया और एक फिर से हायर लो क्रिएट किया मार्केट ने। तो यहाँ पे आपको इस जो पैटर्न को नाम दिया गया है, इसे नाम दिया गया है Dow Theory. इसे इस हायर हाइज और हायर लोज के फॉर्मेशन को Dow Theory कहते हैं। यानी कि जब प्राइस ऊपर जाता है वो ऐसे स्ट्रेट ना जाते हुए प्राइस कैसे करता है, ऊपर गया, थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर गया और फिर नीचे आया। अभी इसी के अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होता है कि जब भी मार्केट कोई हाई क्रिएट करता है, जब भी मार्केट कोई हाई क्रिएट करता है तभी उस हाई को एज अ रेजिस्टेंस माना जाता है, ठीक है। उस हाई को एज अ रेजिस्टेंस माना जाता है जो कि अगर ब्रेक होता है तो वो आगे चल के एक सपोर्ट का काम करता है, एक सपोर्ट का काम करता है। यहाँ पे ये रेजिस्टेंस था और आगे चल के ये एक सपोर्ट बना, ठीक है। यहाँ पे ये एक सपोर्ट की तरह वर्क। तो इस पॉइंट को जो यहाँ पे रेजिस्टेंस था, जो यहाँ पे आके सपोर्ट बना और यहाँ पे मार्केट नीचे आके फिर ऊपर गया, तो इस पॉइंट को और एक नाम दिया गया है कि मार्केट ने यहाँ से ब्रेक किया, इस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट किया, अपसाइड को गया, नीचे आया और रीटेस्ट किया। इसको क्या बोलते हैं, रीटेस्ट। यहाँ पे मार्केट नीचे आके इस पॉइंट को मार्केट ने रीटेस्ट किया और फिर इसके बाद मार्केट ऊपर गया। मार्केट अभी जैसे ही फिर से ऊपर जाता है वो फिर से एक हाई क्रिएट करता है। जब वो फिर से एक हाई क्रिएट करता है तो उस वो एक फिर से नया रेजिस्टेंस बन जाता है जो कि फिर से एक सपोर्ट की तरह वर्क करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट नीचे आया, वहीं से सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर से मार्केट ने एक हाई क्रिएट किया और फिर से मार्केट ने एक रेजिस्टेंस क्रिएट किया। उसी रेजिस्टेंस पे मार्केट ने फिर से सपोर्ट लिया और फिर से मार्केट वहां से ऊपर चला गया। यही हाइज और लोज को मार्क किया जाता है ताकि हमें फ्यूचर मार्केट कहाँ पे जाके रिवर्स कर सकता है ये पता चले। तो अगर अप ट्रेंडिंग मार्केट है तो उसके अंदर ट्राई करो कि जैसे ही मार्केट अपसाइड को ब्रेक करे और फिर उस रेजिस्टेंस के पास फिर से सपोर्ट लेने आए तो वहां पे आपका एक अच्छा एंट्री बन सकता है फॉर अपसाइड, ठीक है। आपका यहाँ पे एक अच्छा एंट्री बन सकता है फॉर अपसाइड। तो ये मैंने आपको अपसाइड के मार्केट के लिए समझाया, बहुत ही क्लियर कट आपको price action यहाँ पे समझ आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे एकदम क्लियरली मार्केट ऊपर गया, ठीक है। मार्केट यहाँ पे आया, एक रेजिस्टेंस क्रिएट किया, यहाँ पे फिर से रिटेस्ट हुआ और यहाँ से मार्केट ऊपर, फिर से यहाँ पे एक रेजिस्टेंस क्रिएट हुआ, यहाँ पे मार्केट ने फिर से रिटेस्ट लिया, यहाँ से मार्केट ऊपर, यहाँ पे फिर से एक रेजिस्टेंस क्रिएट हुआ, यहाँ पे मार्केट ने फिर से रिटेस्ट किया और फिर से यहाँ से मार्केट अभी ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है। तो ये हो गया अप साइड के लिए, ठीक है, ये हो गया अप ट्रेंड के लिए, ठीक है। अभी हम देखते हैं डाउन ट्रेंड। तो ये है डाउन ट्रेंड। डाउन ट्रेंड में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मार्केट सीधा नीचे नहीं गया, मार्केट कैसे जा रहा है, एक लो क्रिएट किया, एक लोअर हाई क्रिएट किया, फिर से एक लोअर लो क्रिएट किया, लोअर हाई क्रिएट किया, फिर से एक लोअर लो क्रिएट किया, लोअर हाई क्रिएट किया और फिर से लोअर लो क्रिएट किया। तो मार्केट स्ट्रेट नीचे नहीं जाता, मार्केट कैसे जा रहा है, मार्केट नीचे आया, ऊपर गया, फिर से नीचे आया, फिर से ऊपर गया, फिर से नीचे आया। बट आप अगर यहाँ पे देखोगे जब मार्केट नीचे आ रहा है उसके बाद मार्केट क्या क्रिएट कर रहा है, मार्केट एक सपोर्ट क्रिएट कर रहा है, ठीक है। मार्केट एक सपोर्ट क्रिएट कर रहा है जो सपोर्ट आगे चल के एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, ठीक है, एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। और देखो आप कितना प्रॉपरली ये फॉलो कर रहा है। यहाँ पे मार्केट ने एक लो क्रिएट किया, मार्केट ने फिर एक लोअर लो क्रिएट किया, मार्केट जब फिर से एक ऊपर गया और रिट्रेस करने गया, मार्केट ने इस हाई को ब्रेक नहीं किया, बट मार्केट पलटा कहां से, मार्केट पलटा जहां से उसने पीछे सपोर्ट लिया था वहीं से उसने फिर से रेजिस्टेंस लिया और वहां से मार्केट ने डाउन साइड का कैंडल बनाया, बेरिश कैंडल, और वहां से फिर मार्केट नीचे। मार्केट ने फिर से एक लोअर लो क्रिएट किया, मार्केट ने फिर से एक लोअर लो क्रिएट किया और जब मार्केट ने ये लोअर लो क्रिएट किया तब मार्केट फिर से एक सपोर्ट क्रिएट किया मार्केट ने और इसी सपोर्ट पे फिर से मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया। देखो कितना प्रॉपर तरीके से हो रहा है। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे एक लो क्रिएट हुआ, वहीं से मार्केट ने फिर से रेजिस्टेंस लिया और मार्केट वहां से नीचे आया। ये कितना प्रॉपर तरीके से, और क्या इसके अंदर कोई भी इंडिकेटर यूज हो रहा है? नहीं, ठीक है। सेम इसी तरीके से आपको price action इंट्राडे में रीड करना होता है। सेम टू सेम इसी तरीके से लोअर लोज, लोअर हाइज और इन्हें ही मार्क करके आपको price action रीड करना होता है। बट आप बहुत सारे इंडिकेटर्स लगा देते हो, हमें बहुत सारे इंडिकेटर्स की जरूरत नहीं होती है, सिंपल price action की जरूरत होती है। ये हो गया अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड के लिए। अभी हम बात करते हैं साइडवेज ट्रेंड की। तो साइडवेज ट्रेंड में हमेशा ट्राई कीजिए कि आप उसके अंदर कोई भी तरीके का ट्रेड मत लीजिए। बट साइडवेज ट्रेंड में कैसे डायरेक्टली पता नहीं चलता, वो पहले तो आप कुछ ना कुछ ट्रेड ले लेते हो और उसके बाद फिर आपको पता चलता है कि वो साइडवेज है। तो अभी मैं आपको साइडवेज ट्रेंड का भी एग्जांपल दे देता हूं कि साइडवेज ट्रेंड कैसे होता है। इसे कहते हैं एक साइडवेज मार्केट, ठीक है। एक साइडवेज मार्केट के अंदर मार्केट क्या करता है, एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में ही मार्केट जो है वो घूमते रहता है, बीच में ही मार्केट घूम रहा है। तो जब तक इस सपोर्ट और रेजिस्टेंस को मार्केट किसी भी डायरेक्शन में ब्रेक नहीं करता तब तक इसके अंदर कोई भी ट्रेड नहीं लेना चाहिए, इस मार्केट को ट्रेड करना अवॉइड करना चाहिए। आ, मैंने आपको इसके अंदर अभी प्रॉपर सपोर्ट और रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं वो सिखाया, प्रॉपर Dow Theory क्या होता है ये सिखाया, और अभी मैं आपको सिखाऊंगा कि इस सेम क्राइटेरिया को यूज करके हम इंट्राडे के अंदर कैसे ट्रेड बाय एंड सेल कर सकते हैं और किस तरीके से हमें एंट्री और एग्जिट लेना चाहिए। अभी आप देखोगे कि इंट्राडे के अंदर भी मार्केट सेम तरीके से रिएक्ट करता है जैसे कि हमने डेली पे देखा, क्योंकि price action जो है एक फ्रैक्टल होता है, जैसे ही बड़े टाइम फ्रेम पे हो रहा है वैसे ही छोटे टाइम फ्रेम पे होता है, बट छोटे टाइम फ्रेम पे लोगों को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है, बट कंफ्यूजन की कोई जरूरत नहीं है, आप सिंपल तरीके से जो प्राइस है उसे रीड कर सकते हो। अभी मैं आपको यहाँ पे रीड करने का एक तरीका बताता हूँ। जब मार्केट ओपन होता है, जब मार्केट मॉर्निंग में ओपन हुआ, ओपन होने के बाद मार्केट क्या करेगा, मार्केट ओपन होने के बाद कुछ ना कुछ एक लो या एक हाई क्रिएट करेगा। जैसे ही मार्केट अपना फर्स्ट लो और हाई क्रिएट करता है उसे आप मार्क कर लीजिए एज अ रेजिस्टेंस और सपोर्ट। आज के दिन के मार्क करो वो ज्यादा बेटर होता है, ठीक है। ओपन होने के बाद आज अभी के ही मार्केट के मार्क करना है आपने, तो आपको बहुत ज्यादा आसानी होगी इंट्राडे के चार्ट्स को रीड करने में, फाइव मिनट्स के चार्ट को रीड करने में। तो अभी आपने यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ, इसके बाद आपने एक लो और एक हाई को मार्क करके रखा है जो यहाँ पे आ, हुआ है, ठीक है, फर्स्ट लो और हाई को। अभी जैसे ही ये फर्स्ट लो या हाई ब्रेक होता है, मार्केट ने क्या क्रिएट किया, मार्केट ने क्या क्रिएट किया, मार्केट ने एक हायर हाई क्रिएट किया। ये एक हाई था और ये एक लो था। मार्केट ने जैसे ही ये हाई ब्रेक हुआ, मार्केट ने क्या क्रिएट किया, एक हायर हाई क्रिएट किया, ठीक है। ये जो रेजिस्टेंस था वो आगे चल के सपोर्ट का काम किया। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे जब ये हाई को ब्रेक कर रहा है तब आप एंट्री ले सकते हो और जो भी प्रीवियस लो है उसके नीचे आप एसएल लगा सकते हो, ठीक है। या तो आप रीटेस्ट पे एंट्री ले सकते हो, बट रीटेस्ट से अच्छा है कि जब वो ब्रेक कर रहा है तभी उसी वक्त एंट्री लीजिए। उसके बाद मार्केट क्या क्रिएट करते हुए जाएगा, अगर वो अप ट्रेंडिंग है तो मार्केट क्या क्रिएट करेगा, एक हायर हाई क्रिएट करेगा, एक हायर लो क्रिएट करेगा, एक हायर हाई क्रिएट करेगा, एक हायर लो क्रिएट करेगा और मार्केट इसी तरीके से ऊपर जाते हुए जाएगा और हायर हाइज और हायर लोस का फॉर्मेशन बनाते हुए ऊपर जा रहा है। ये कितना इजीली मार्केट यहाँ से स्ट्रेट, हमने यहाँ से कितना इजीली प्रेडिक्ट किया। अब ये स्ट्रेट मार्केट था इसीलिए हमारा जो प्रेडिक्शन है वो बहुत इजीली रहा, बट मार्केट बहुत ज्यादा कंफ्यूजन भी होता है। तो जब कंफ्यूजन होता है तब क्या होगा, मैं आपको यहाँ पे उसका भी एक एग्जांपल दिखाता हूँ। यहाँ से मार्केट ओपन हुआ, ओपन होने के बाद मार्केट ने एक लो क्रिएट किया। अभी लो क्रिएट करने के बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मार्केट ने इस लो को ब्रेक करके एक लोअर लो क्रिएट किया, बट इस तरीके के लो को हम मानेंगे नहीं। किस तरीके के लो को? जिस, जिसके अंदर इस प्रीवियस लो के नीचे बॉडी नहीं क्लोज हो रही है, ठीक है। ये यहाँ पे जो है इसे बॉडी कहते हैं और इसे विक कहते हैं, तो ये विक है, ठीक है। तो ये विक यहाँ पे नीचे है, तो हम इसे लो नहीं मानेंगे। जब तक हमें यहाँ पे बॉडी का क्लोज नहीं मिलता तब तक हम इसे नहीं मानेंगे। तो यहाँ पे मार्केट ने एक लो क्रिएट किया, ठीक है, और इसके बाद फिर यहाँ पे मार्केट ने एक छोटा हाई क्रिएट किया। जैसे ही मार्केट ने इस हाई को ब्रेक किया, यानी कि इस रेजिस्टेंस को मार्केट ने ब्रेक किया, वो रेजिस्टेंस आगे चल के एक सपोर्ट की तरह वर्क किया और यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया है। क्लियरली यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से मार्केट ने सपोर्ट लिया है। आप इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने पे यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। फिर मार्केट क्या कर रहा है, उसके बाद मार्केट ने एक हायर हाई क्रिएट किया, एक हायर लो क्रिएट किया जो कि प्रीवियस लो के नीचे ऊपर है। उसके बाद फिर से एक हायर हाई क्रिएट किया, एक हायर लो क्रिएट किया, फिर से एक हायर हाई क्रिएट किया, हायर लो क्रिएट किया जो कि प्रीवियस लो के ऊपर है। तो इसी तरीके से आप ट्रेल करते हुए रह सकते हो ऊपर तक और यहाँ पे मार्केट जो है वो क्लोज हो गया। आपको क्या करना है, सिर्फ अपने स्टॉप लॉसेस जो है वो ट्रेल करते हुए जाना है। जब यहाँ पे एंट्री ले रहे हो तो प्रीवियस लो के नीचे स्टॉप लॉस लगाना है और अपने स्टॉप लॉसेस को धीरे धीरे करके ट्रेल करते हुए जाना है प्रीवियस लोस पे, ठीक है। बहुत बार कब क्या होगा कि ऐसा होगा कि यहाँ पे आपका प्रीवियस लो क्रिएट हुआ है, इसके बाद मार्केट नीचे आएगा, इस लो के बाद इक्वल लो बनाएगा और फिर ऊपर जाएगा, तो आपके एसएल हीट होने के भी चांसेस हैं। तो ऐसी चीजें हो सकती है मार्केट के अंदर, ठीक है। आपको प्रॉपर तरीके से price action रीड करने की आने के बाद भी आप गलत हो सकते हो, बट इस तरीके के price action के बचने के लिए आपको फॉलो करना होगा रिस्क मैनेजमेंट। रिस्क मैनेजमेंट आपको अगर प्रॉपर नहीं आता है तो आपको price action आने के बाद भी आप प्रॉपर तरीके से प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन पाओगे। तो अगर आपको रिस्क मैनेजमेंट सीखना है तो इसके लिए मैंने एक बहुत ही बढ़िया वीडियो बनाया हुआ है जो कि ऊपर आपको आई बटन में अंदर शो हो रहा होगा। इस वीडियो को पूरा देखिए। उस वीडियो के अंदर मैंने डिटेल में रिस्क मैनेजमेंट कैसे फॉलो करना है और मैं किस तरीके से फॉलो करता हूं वो सिखाया हुआ है। और अगर आपको ऐसे ही price action के ऊपर trading स्ट्रेटेजीज चाहिए हो तो इसके लिए भी मैंने ऊपर एक आई बटन पे वीडियो दिया हुआ है, उसे भी जाके आप देख सकते हो, जिसके अंदर मैंने price action की और भी बेहतरीन स्ट्रेटेजीज आपके साथ शेयर की हुई है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। I hope कि आपको ये जो वीडियो है उसके अंदर बहुत सारी चीजें, बहुत सारी जो इनसाइट्स है, प्रॉपर सपोर्ट और रेजिस्टेंस कैसे मार्क करते हैं वो समझ में आया होगा, प्रॉपर कैंडलस्टिक कैसे रीड करते हैं वो समझ में आया होगा, और प्रॉपर एंट्री और एग्जिट कैसे लेना है और प्रॉपर चार्ट को कैसे रीड करना है वो समझ में आया होगा। और I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को दबा के लाइक करो और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, bye bye.